नमस्कार दोस्तों, Saptahik Rashifal यानी आने वाले सात दिनों का हाल लेकर मैं आपके समक्ष हूँ। ये जो जानकारी है ये 28 November से 4 December के मध्य रहेगी। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। महिला, पुरुष, बच्चे सभी के लिए होगी। आप लोग आने वाले सप्ताह के बारे में, एक एक दिन के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी जान पाएंगे कि दिन कैसा रहेगा और पूरा सप्ताह कैसा रहेगा, किस तारीख को अच्छी खबर मिलेगी, किस तारीख को बुरी खबर मिलेगी, ये जानकारी भी आपको मिल जाएगी और किन उपायों से आप आगे तरक्की कर पाएंगे और आपके कष्ट कम हो पाएंगे। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें और ईश्वर आपको तरक्की दे। इसी शुभकामना के साथ शुरुआत करते हैं राशिफल की। और आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है इस सप्ताह में, तो ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। अब बात करते हैं आपकी राशि की। मकर राशि, सप्ताह का आरंभ का समय आपके कार्यों को अच्छा बनाएगा। आपके नीचे जो लोग काम करते हैं, आपके जो जूनियर हैं, उनसे आपको अच्छा सपोर्ट मिलेगा। आपको उच्च अधिकारियों से शाबाशी मिलेगी। आप अच्छे टीम लीडर होंगे। आपका व्यापार अच्छा चलेगा, आपको लाभ होगा। नौकरी पेशा लोगों को पदोन्नति हो सकती है या Promotion की कोई खबर मिल सकती है। सप्ताह का मध्य भाग माँ दुर्गा की उपासना करने से काफ़ी लाभ होगा। हानिकारक ग्रहों का प्रभाव आपके ऊपर से समाप्त हो जाएगा। आपके लिए समय प्रभावशाली हो जाएगा। सप्ताह का अंतिम भाग महत्वपूर्ण कामों को पूरा करने के लिए अनुकूल नहीं है। आपको अतिरिक्त नए काम शुरू करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ सकती है या बहुत ज़्यादा चीज़ों को सजो कर रखना पड़ सकता है, अच्छी रणनीति बना सकते हैं। तो सलाह ये है कि या तो पुराने काम ही निपटा लें और अगर दम है तभी दोनों कामों को करें, पुराने और नए कामों की शुरुआत। कुछ यात्राएं आपको थकाने वाली होंगी, खर्चे बढ़ने वाले होंगे, मूड बार-बार बदलेगा, परेशानी होगी, महत्वपूर्ण कामों को स्थगित करना पड़ सकता है। आत्मविश्वास को बनाए रखिएगा, मिला-जुला ये सप्ताह बीतेगा। 28 November की बात करें तो सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी, अनेक लाभ होंगे। यह समय शेयरबाजी, सट्टेबाजी में शुभ परिणाम दे सकता है। आत्मनिर्भर होंगे। कुल मिलाकर आपके लिए दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर ले। 29 November की बात करें तो आज परिवार के साथ उत्सव जैसा माहौल होगा। आप किसी सामाजिक गतिविधि में शामिल होंगे। आर्थिक पक्ष से संतुष्ट होंगे। परिवार के लोग आपसे प्रसन्न होंगे। आप अपनी वाणी से सभी का दिल जीत लेंगे। खरीद फरोख्त का विचार और कार्यक्रम रद्द करके घर पर रहेंगे। परिवार के साथ वक्त बिताएंगे। अपनी दाहिनी आंख में कोई समस्या आ सकती है। आपको विभिन्न प्रकार से धन आगमन हो सकता है। पारिवारिक कार्यों में जीवन साथी का सहयोग मिलेगा।
30 नवंबर की बात करें तो आज आप जोश और हिम्मत से कुछ ऐसे काम करेंगे जो मुश्किल होंगे। आपकी छोटी यात्राएं फायदेमंद रहेंगी। आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। आप स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहें। कोई वाहन इत्यादि खरीदने की योजना या बड़े निवेश की योजना स्थगित कर दें। आपके संबंध आपके जीवन साथी से तनावग्रस्त होंगे। 1 दिसंबर की बात करें तो कड़ा संघर्ष होगा, आपके मन में तनाव होगा, थकान होगी। छोटे भाई बहन का साथ और सहयोग आपके आत्मविश्वास को थोड़ा ऊपर करेगा। आप अपनी हिम्मत से जो भी निर्णय लेंगे उसकी सफलता के लिए खूब मेहनत करेंगे। धैर्य बनाए रखें, सभी कामों को चालू रखें, पैसा कड़ी मेहनत से आएगा। जीवन साथी के साथ रिश्ते मधुर बनाए रखें, आपके बच्चे श्रेष्ठ परिणाम देंगे। 2 दिसंबर की बात करें तो आज आप थकान और आलस के शिकार होंगे। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। आपके द्वारा लिया गया हर एक कठिन निर्णय आपसे कठिन मेहनत कराएगा। मेहनत के बाद ही सफलता प्राप्त होगी। जीवन साथी से संबंध मधुर बने रहेंगे। संतान की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। विद्यार्थी अपने उद्देश्य में सफल रहेंगे। 3 दिसंबर की बात करें तो आज आपको आपके लक्ष्य को पाने के लिए कठिन परिश्रम करना पड़ सकता है। आपको पुराने और नए कामों का दबाव झेलना पड़ सकता है। नए कामों की शुरुआत अभी सोच समझ कर करें। पैसा और वक्त दोनों लगेगा। किसी नज़दीकी रिश्तेदार के घर आना जाना हो सकता है। व्यस्त रहेंगे। वाहन सावधानी पूर्वक चलाइएगा। खान पान में सावधानी रखिएगा। भारी भोजन से बचिएगा। अचानक से मित्रों से या किसी परिचित से मुलाकात हो सकती है। लंबे समय के बाद प्रेम संबंध बनेंगे। गर्भवती महिलाओं के लिए थोड़ा सा संभलने का वक्त होगा। मतलब कुछ ऐसा ना खाएं जिससे थोड़ा उनको अपच हो जाए या पेट की समस्या हो जाए। और जो महिलाएं कंसीव करना चाहती हैं उनके लिए वक्त बेहतर रहेगा और जो कुंवारे हैं उनके लिए भी ठीक रहेगा दिन। 4 दिसंबर की बात करें तो आपके घर में प्रसन्नता उल्लास रहेगा। कोई रिश्ता तय हो जाए, नन्हे बालक का जन्म हो जाए या बालिका की आने से माँ लक्ष्मी का प्रवेश हो, ऐसा कुछ हो सकता है। गुप्त रास्तों से धन की प्राप्ति होगी। आप घर कोई प्लॉट या ज़मीन खरीद सकते हैं। लाभ का सौदा होगा। आपके बिगड़े हुए काम बन जाएंगे। अचानक से धन लाभ हो जाएगा। घर में आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे। बच्चे पढ़ाई लिखाई से दूर रहेंगे। तो कुल मिलाकर आपके लिए 62% लाभ से भरा हुआ है ये आने वाला सप्ताह और 2 नंबर आपके लिए लकी रहेगा। और आप जानते हैं कैसे हम छोटे-छोटे उपायों से अपनी ज़िंदगी को हमेशा के लिए बेहतर बना सकते हैं। राशिफल आपने सुन लिया। अब बात आती है उपाय की, रेमेडीज़ की। देखिए, धन प्राप्ति के लिए मैं आपको 3 उपाय बताने जा रहा हूँ। धन प्राप्ति, सफलता प्राप्ति, सुख प्राप्ति, संतान प्राप्ति, सभी के लिए। सबसे पहला काम आप करिए कि मछलियों को, जो फिश होती हैं फिश, उनको भोजन कराएं। अगर मछलियां आपके आसपास नहीं हैं तो आप जो काली भैंस होती है, ब्लैक भैंस, उसको चारा खिलाएं, चावल खिलाएं। ऐसा करने से भी आपको लाभ होगा। ये किसी भी दिन, दिन के समय आप इस उपाय को कर सकते हैं। सप्ताह में एक ही बार करें या 2 बार करें।
दूसरा उपाय आपको करना है, किसी मंदिर में धर्म स्थान पर जाएं, वहां पर चने की दाल का दान करें। कितनी करनी है ये आपकी अपनी जेब है, एक किलो करें, आधा किलो करें। चने की दाल, हल्दी, पीले केले, इन सब का दान करके देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद प्राप्त किया जा सकता है। तीसरा उपाय है, आप मंदिर में दूध का दान करें या फिर चावल का दान करें। इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ ले सकते हैं। ऐसा करने से शुक्र की कृपा बरसेगी। आप आलू का भी दान कर सकते हैं, दही का भी दान कर सकते हैं। शुक्र को मजबूत कर लेंगे तो लग्जरी लाइफ में आ जाएगी, पैसा लाइफ में आ जाएगा। आलू एक किलो, दो किलो, जितना आपको अच्छा लगे उतना दें। पुजारी को दें या कहीं गुरुद्वारे मंदिर में भंडारा चल रहा है उसमें सहयोग कर दें आलू वगैरह का, इससे भी आपको सहयोग मिलेगा। इसके अलावा अगर आप मंदिर जा सकते हैं तो हनुमान चालीसा जरूर पढ़ें मंदिर जाकर, या फिर घर में पढ़ें, या कहीं पर भी आपको मौका लगे वहाँ पे हनुमान चालीसा का स्मरण कर सकते हैं। इतने उपाय अगर आप कर लेते हैं तो आपका कल्याण होना तय है। किसी निर्धन को और किसी परिश्रमी व्यक्ति को परेशान ना करें और किसी ऐसे को परेशान ना करें जो बोल नहीं सकता है या जो जानवर है। इस बात का भी बहुत ध्यान रखिएगा। ऐसा कर लिया तो सप्ताह बहुत बेहतर हो जाएगा। ये सामान्य उपाय है, इसमें कोई बहुत बड़ी गणित नहीं है। एक जनरल चीज मैं बता रहा हूँ जो हर व्यक्ति कर सकता है देश विदेश में बैठा हुआ। अब कुछ लोग कहेंगे कि हम कुछ नहीं कर सकते हैं, तो आप लोग केसर का टीका भी माथे पे लगा सकते हैं, ऐसा करने से भी आपको लाभ होगा। कुछ लोग कहेंगे कि अब हम भैंस नहीं मिल रही, कुछ नहीं मिल रहा, तो आपके पास दस रुपये बीस रुपये का जो सिक्का होता है, कॉइन होता है, वो आप किसी अपने घर के आसपास जो सफाई कर्मचारी है उसको दान दे सकते हैं। ऐसा करने से भी आपको लाभ मिल जाएगा। ये और इजी उपाय हो गए। कुछ लोग कहेंगे हम ये भी नहीं कर सकते हैं, तो घर के आसपास दूर्वा घास लगी होगी, दूर्वा घास तोड़कर गणेश जी को चढ़ा दें और नमस्कार कर लें घर में या मंदिर में। इस ऐसा करने से भी कष्ट कम हो जाएंगे। अब इसमें से कुछ ना कुछ तो आप कर ही लेंगे। बस इतना करना है और सप्ताह, अगला सप्ताह, महीना, साल सब कुछ शुभ होता चला जाएगा। अगर आपके पास जन्म कुंडली नहीं है तो अपनी जन्म कुंडली की जांच भी आप जरूर कराएं ताकि आने वाले भविष्य को आप जान सकें। नमस्कार।